Hello friends, आज मैं आप लोगों के साथ गेहूं के आटे से बनने वाला बहुत ही ज़्यादा चटपटा, कुरकुरा और tasty नाश्ता की recipe शेयर करने वाली हूं, जिसे आप बहुत ही आसानी से एकदम झटपट से बना करके तैयार कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है और इसे आप बहुत ही कम सामग्री में बना करके तैयार कर सकते हैं। ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही आसानी से ये बन करके तैयार हो जाता है। खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। इसे आप सुबह शाम कभी भी बना करके खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस tasty नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं। नाश्ता की recipe यदि आपको पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। इस नाश्ता को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कटोरी गेहूं का आटा ले लिया है। अगर इसे कप से मेजर करें तो ये एक कप के बराबर ही होगा। आटा को ले लेने के बाद इसमें एक चम्मच घी डाल लेंगे। आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे ताकि आटे में भी अच्छा सा टेस्ट आ जाए। आटे में मोयन नहीं लगाना है, बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका सॉफ्ट सा आटा लगा करके तैयार कर लेना है। जिस तरह से हम रोटी या पराठे के लिए आटा लगाते हैं उसी तरह का हमें आटा लगा करके तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने आटा लगा करके तैयार कर लिया है। अब इसको ऊपर से कवर कर लेंगे और इसको रेस्ट पर कुछ देर के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने आधा कप चना दाल लिया था, जिसको कि चार घंटा पहले ही भींगने के लिए रख लिया था। बहुत ही अच्छी तरीके से चना का दाल भींग चुका है। चना के दाल को हमने पहले ही अच्छी तरह से धुल लिया था और ऊपर तक पानी डाल करके इसको भींगने के लिए रखा था। अब चना के दाल में से सारा पानी निकाल लेंगे और बिना पानी के ही एक मिक्सी के जार में इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। चना का दाल डाल लेने के बाद इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे। मिर्च को तोड़ करके डालेंगे। तीखा ज़्यादा पसंद करते हो तो मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा, वरना आप एक मिर्ची भी इसमें डाल सकते हैं। अब मिर्च डाल लेने के बाद इसमें चार कलियां लहसुन की डाल लेंगे। आप चाहें तो अदरक का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच के करीब खड़ा धनिया लेंगे, यानी कि साबुत धनिया लेंगे। उसको हल्का सा क्रश करके इसमें डाल लेंगे। टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अब धनिया को डाल लेने के बाद इसे बिना पानी के ही पीस करके तैयार कर लेंगे। अगर पीसने में दिक्कत आ रही हो तो एक दो चम्मच आप पानी ऐड कर लीजिएगा, ज़्यादा पानी इसमें नहीं ऐड कीजिएगा। तो देखिए हमने चना दाल को बिना पानी के ही पीस लिया है और एकदम ये बारीक पीस चुका है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। पिसे हुए दाल को बाउल में ट्रांसफ़र कर लेने के बाद अब इसमें अच्छा सा टेस्ट आ जाए उसके लिए इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों मैंने यहाँ पर ले लिया है।
आधा चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच खड़ा जीरा। आप चाहें तो जीरा का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा अजवाइन ले लेंगे, उसे भी डाल लेंगे, जिससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। थोड़ा सा गरम मसाला और अब इसमें डालेंगे एक छोटे साइज़ का प्याज, जिसको मैंने एकदम बारीक काट करके डाला है। थोड़ा सा हरा धनिया और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। और एक छोटी चम्मच ऑयल भी डाल लेते हैं, टेस्ट बहुत ही बढ़िया आ जाएगा। अब सारी चीज़ों को डाल लेने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए हमने यहाँ पर दाल में सारी चीज़ों को डाल लेने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको साइड रखते हैं, आटे को चेक कर लेते हैं। आटे को भी रेस्ट करते हुए कुछ टाइम हो चुका है, अच्छे से रेस्ट कर चुका है और फूल चुका है। इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं और इसमें से हम एक बड़ी सी लोई बना करके तैयार कर लेंगे। लोई तोड़ लेने के बाद इसको चिकना कर लेंगे और थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। तो देखिए हमने बड़ी सी रोटी बेल ली है। अब इस तरह से बेल लेने के बाद इसके ऊपर हम स्टफिंग डालेंगे। दाल वाला जो मैंने स्टफिंग बना करके रखा है उसे डाल लेंगे। और इस रोटी को मैंने बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखा है। जिस तरह से हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसी तरह की थिकनेस रखी है। रोटी के ऊपर फिलिंग को अच्छी तरह से फैला लेंगे। बहुत ज़्यादा मोटा भी फिलिंग को नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे। अब इस तरह से फैला लेने के बाद एक साइड से कॉर्नर को उठाएँगे और इस तरीके से बीच में फोल्ड करते जाएँगे। दोनों ओर से फोल्ड कर लेने के बाद अब हम तीसरे कॉर्नर को उठाएँगे और इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। देखिए इसको अच्छी तरह से फोल्ड कर लेंगे। दाल बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए। तो देखिए हमने नाश्ते को अच्छे तरीके से फोल्ड कर लिया है और दाल बिल्कुल भी दिख नहीं रहा है, एकदम से ये कवर हो चुका है। तो ये हमारा एक नाश्ता जो है वो बन करके तैयार हो चुका है। इसी तरह से बचे हुए आटे से भी हम नाश्ता को तैयार कर लेंगे। तो इसको साइड रख लेते हैं और दूसरा नाश्ता भी हम तैयार कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा दूसरा नाश्ता भी तैयार हो चुका है।
अब इस नाश्ते को हम स्टीम करेंगे। उसके लिए हमने एक कढ़ाई में दो गिलास पानी को पहले ही गर्म होने के लिए रख लिया था। पानी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। उसके ऊपर एक जाली वाला प्लेट रख लेंगे। प्लेट में मैंने ऑयल पहले ही लगा लिया था।
अब एक एक करके दोनों रोल को इस जाली वाले प्लेट में रख लेंगे, ऊपर से इसको कवर कर लेंगे और 10 से 12 मिनट इसको स्टीम कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, नाश्ता को स्टीम होते हुए लगभग 10 से 12 मिनट हो चुका है और ये अच्छी तरह से स्टीम हो चुकी है। अब इसको पूरी तरीके से ठंडा होने देते हैं। तो नाश्ता पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है, इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसको कट कर लेते हैं। इस तरह से हम हाफ हाफ इंची का गैप देते हुए इस नाश्ते को कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं नाश्ता कितनी अच्छी तरीके से स्टीम हुआ है और देखने में कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। सारे नाश्ते को इसी तरह से कट कर लेंगे। तो देखिए हमने सारे नाश्ते को कट कर लिया है।
तो आप चाहें तो इस नाश्ते को ऐसे भी खा सकते हैं किसी चटनी के साथ। ये नाश्ता ऐसे भी खाने में टेस्टी लगेगा, बट मैं इसको फ्राई करूँगी। तो उसके लिए हमने क्या किया है कि एक बाउल ले लिया है। बाउल में तीन से चार चम्मच के करीब गेहूं का आटा डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे और बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट के लिए। और इसमें पानी डाल करके इसका पतला सा घोल बना करके तैयार कर लेंगे।
तो देखिए ये हमारा घोल बन करके तैयार हो चुका है। तो चलिए अब नाश्ते को फ्राई कर लेते हैं। उसके लिए हमने एक पैन में दो बड़े चम्मच तेल को गर्म होने के लिए रख लिया था। तेल गर्म हो चुका है। अब एक एक करके नाश्ते को इस तरीके से डिप करते जाएंगे और एक्स्ट्रा बैटर को हम इसी बाउल में गिराते जाएंगे। एक्स्ट्रा बैटर हम इस नाश्ते के ऊपर नहीं रखेंगे और एक एक करके नाश्ते को पैन में डालते जाएंगे। एक बार में जितना नाश्ता पैन में आ पाएगा उतना डाल लेंगे और नाश्ते को डालते ही तुरंत इसे उलट पलट नहीं करेंगे।
नाश्ता हल्का सा एक साइड से सिक जाएगा तब इसे हम दूसरी ओर पलट लेंगे। देखिए नाश्ता में एक साइड से अच्छा सा कलर आ चुका है, इसको मैंने पलट लिया है। अब दूसरी साइड पलट लेने के बाद इसको कुछ देर और सेक लेते हैं। इसे सेकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है और इस नाश्ते को सेकते समय आप गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई ही रखिएगा। लो फ्लेम पर इस नाश्ते को नहीं सेकिएगा, नहीं तो नाश्ता ऑयली हो जाएगा। तो देखिए हमारा नाश्ता बहुत ही जल्दी सीख चुका है, इसमें अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ चुका है। इसको मैंने निकाल लिया है और दूसरे बैच नाश्ते को भी इसी तरह से हम लो टू मीडियम फ्लेम पर ही उलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए, ये हमारा दूसरा बैच का नाश्ता भी फ्राई हो चुका है। इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और इसे चटनी के साथ सर्व कर लिया है। इसे आप टमाटो केचप या फिर किसी भी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये नाश्ता ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट होता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसको अपने घर में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और नाश्ता की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।